आज मैं आपके साथ एक और बहुत मज़ेदार देसी रेसिपी शेयर कर नहीं हूँ जिसको आप नाश्ते में सर्फ कर सकते हैं लेकिन इसको आप ऐसे भी खा सकते हैं बच्चों को तो यह बहुत पसंद होते हैं और यह रेसिपी है क्रिस्पी एक पराठा की बिल्कुल जैसे स्ट्रीट स्टाइल में बनता है वो तरीका आपके साथ शेयर करूंगी तो चलिए हम शुरू करते हैं इस रेसिपी को सबसे पहले इसके लिए आटा गून लेना है मैंने यहां पर मैदा लिया है 400 ग्राम एक चाय का चमच में डालूंगी इसमें नमक और एक खाने का चमच करना है नीम गरम पानी से पानी आप इकठा इसमें नहीं सारा डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके आप इसमें शामिल करते जाएं और यू मिक्स करते जाएं और पानी आपने नीम गरम ही इसतमाल करना है इस तरीके से नरम आटा आपने गून लेना है चार से पांच मिनट को गुनने के बाद अब मैं इसके ऊपर एक खाने का चमच वेजटेबल ऑई लगाऊंगी और इसको ढग कर अपने रख देना है तकर आदे घंटे के लिए जब तक आप आदे घंटे के लिए अटे को रेस्ट देंगे उतनी देर में हम इसकी जो हमने अंडा तयार करना है मैं मैंने यहां पर तीन अंडे लिये थे मीडियम साइज के आप चितने इस्तमाल करना चाते है आप कर सकते है अपनी दुरूरत के हिसाब से नमक मैं इसमें डालने ही हूँ हस्पे जाइका और कुटी हुई काली मिर्चे यह भी आप हस्पे जाइका लेंगे तकरीबन एक चौ गरी दाला है बारिक कटाँ अहरा धनिया और बस यही चीजें इसमें जानी थे आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स करलीना है एक का मिक्स्टे तयार हो चुका है अटा भी तयार है अब आपने इसको इसके आपने पेड़े पना लेने है जितने सासिके आप पराठ्he बना बहुत बारीक नहीं बनता इस तरीके से आपने इसका पेडा बना लेना है यह देखे और पेडा बनाने के बाद अब मैंने इसके ओपर थोड़ा सा मैदा लगाया है और मैं इसको बारीक बेल लूँगी जैसे हम रोटी को बेलते हैं इस स्टेज पर आपने इसको काफी बारी आपने मैदा चिड़क देना है थोड़ा सा तकीबन एक चाय का चमच, मैदा चिड़कने के बाद अब आपने इस तरीके से इसको फोल करना है, बिल्कुल वही तरीका है जैसे हम लच्छा पराठा बनाते हैं, फोल करने के बाद अब इसके ऊपर भी आपने पिगला हुआ मक् पेड़े आप बना कर तकरीबन 10-15 मिनिट के लिए इनको ठक के छोड़ दीजिए और उसके बाद अब आपने इनको बनाना है अब यहां पर यह तो ऑल या घी इसको बेलने के लिए यह फिर आप मैदा इस्तमाल कर ले और इस तेज पर आपने इसको बहुत ज्यादा जादा क्रिस्पी हो जाता है यह देखे पराथे को मैंने बेल लिया है अब यहां पर पैन को मैंने पहले से प्रीहिट कर लिया था हाइफलें पर और अब इस प्रीहिट इपन में इसको डाल दूंगी हाइफलें पर ही आपने इसको पकाना है तकरीबन 10-15 सेकंड के लिए इसके बाद आपने इसके साइट को चेंज कर देना है और दूसी तरफ से भी आपने इसको 10-15 से के लिए पका लेना है यह बहुत असान तरीका में आपके साथ शेयर करने ही हूं इसी तरह से आपने सारे के सारे पराथे बेल कर पहले आप बेले इनके पेड़े पनाये और इस तरीके से बना लिये हैं अभी में आपको दिखा देती हूं कि यह किस सरा से लगेंगे पराथे तयार हो चुकी है आधे कच्छे है और आधे पके है अब यहां पर आपने दुबारा पैन में ओयल या मखन या घी जो आप इस्तमाल करना चाहते हैं वह आप ले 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 ल यह एक चला जाएगा एक पराथे के लिए पूरे पैंपे आपने इसको पहला लेना है अपने पराथे के साइस के हिसाब से और जो हमने पराथे सेख के रखे थे यह अब आपने एक इसके उपर रख दिना है और चम्मच की मदद से आपने इसको प्रेस करना है उपर से ताकि यह जो नीचे साइड है क्रिस्पी हो जाए और इसके उपर एक अच्छा सा गोल्डन कलर आज़ाए चाब मदद से आपने इसको प्रेस जरूर करना है एक तरह से जब यह हो जाए तो अब आपने दुबारा से इसके उपर ब्रश करना है और आपने इसके साइड को चेंज कर देना है और दूसी तरफ से भी आपने इसको बिल्कुल इसके प्रेस करते हुए इतनी देर तक फ्राइ करना है जब तक कि यह क्रिस्पी और गोल्डन हो जाए बहुत अच्छा सा एक कलर इनके उपर आ जाता है और चूंकि पहले हमने इसको बेल के इसको लच्छे पराठा की तरह बनाया था तो इसके बहुत जबरदस बलते हैं यह देखिये डोनों तरफ से ऐब को दिखा देती हूं कि दोनों तरह से क्रिस्पी हो चुका है अब आपने क्या करना है दोनों तरफ से जब हो जाया आप इसको निपाल लीजए और आप इसको तर लीजीए मैं यहां चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें वीडियो अपडेट्स के लिए और एक नहीं रेसिपी तक के लिए लाहफेज